आयात निर्यात का काम भी होगा। राष्ट्रपति वाला आदेश आने के बाद वहाँ भी जाएगा।
नमस्कार, ek news 24 देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। देश में तरह तरह के आम हैं और सारे आम अपने आप में खास होते हैं, लेकिन कोई कोई आम ऐसा होता है जिसकी डिमांड बहुत ज़्यादा होती है। ऐसे में अगर बिहार की बात करें और बिहार में भागलपुर की बात करें तो भागलपुर का जो जर्दालु आम है वो बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है। साथ में आपको ये भी बता दें कि 2018 में ही जर्दालु आम को जीआई टैग भी मिल चुका है। हालांकि जो इसकी खुशबू है, जो इसका स्वाद है, वो लोगों को काफ़ी पसंद आता है। साथ ही एक बड़ी खासियत जर्दालु आम में ये भी है कि ये बेहद ही सुपाच्य भी होता है। किसी भी मरीज को भी आप ये आम खिला सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा भी आम अगर आप खाते हैं तो आसानी से ये पच जाता है। और सबसे अच्छी बात ये है कि जिस तरीके से भागलपुर में इसका पैदावार होता है, अब खबर ये निकलकर सामने आ रही है कि हर वर्ष जो इसकी पैदावार होती है वो बहुत अच्छी होती है और जर्दालु आम की जो डिमांड है वो धीरे-धीरे अब देश और विदेशों में भी बढ़ती जा रही है। तो चलिए पेश है एक खास Report जर्दालु आम को लेकर। भारत का सुप्रसिद्ध जीआई टैग प्राप्त जर्दालु आम का उत्पादन भागलपुर जिले और आसपास में सैकड़ों हेक्टेयर में दशकों से किया जा रहा है। हर वर्ष इसकी जमकर बिक्री होती है। यह आम सुगंधित, स्वादिष्ट और सुपाच्य होता है। साथ ही डायबिटीज के मरीज भी इस आम को खा सकते हैं। अपनी खासियत के कारण ही वर्ष 2007 से जर्दालु आम बिहार सरकार की ओर से सौगात के रूप में महामहिम राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और देश के कई गणमान्यों को भेजा जाता है। जर्दालु आम उत्पादक संघ के अध्यक्ष सुल्तानगंज निवासी किसान अशोक चौधरी के बगीचे से तैयार आम को बेहतर पैकेजिंग कर विक्रमशिला एक्सप्रेस से दिल्ली भेजा जाता है। वहां बिहार भवन से राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री तक पहुंचाया जाता है। जर्दालु आम का रजिस्ट्रेशन एक्सपोर्ट कैटेगरी में भी हुआ है। पिछले वर्ष इंग्लैंड, बेल्जियम और बहरीन में इसे भेजा गया है। इस बार अन्य गल्फ कंट्रियों और यूरोपीय कंट्रियों में भी एपिडा के माध्यम से इसे भेजने की तैयारी हो रही है। बता दें कि पैदावार की अगर बात करें तो इस वर्ष जमकर फलन हुआ है। जर्दालु आम के पेड़ों में पत्ते से ज्यादा सिर्फ टिकोले नजर आ रहे हैं। मई के अंतिम सप्ताह में इसे तोड़ा जाता है। खासकर जो आम राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री तक भेजे जाएंगे, इसका विशेष रूप से ध्यान रखा जा रहा है। जर्दालु आम उत्पादक संघ के अध्यक्ष Mango Man अशोक चौधरी की मदद से 2018 में जर्दालु आम को जीआई टैग मिला था। उन्होंने बताया कि इस वर्ष बेहतर फलन हुआ है। इस बार कई देशों में भी भेजा जाएगा। इस आम को लोग इसलिए भी पसंद करते हैं क्योंकि यह सुपाच्य होता है। ज़्यादा से ज़्यादा आम खाने के बाद भी कोई परेशानी नहीं होती है। डायबिटीज के मरीज भी इसे खा सकते हैं।
आम का तो हम लोग काफ़ी बढ़िया फसल भी इस बार आया हुआ है और मेंटेनेंस भी बहुत अच्छा है। और इस बार बम्पर फसल को देखते हुए माना आयात निर्यात का काम भी होगा, निर्यात भी किया जाएगा और राष्ट्रपति वाला आदेश आने के बाद वहाँ भी जाएगा ही। आम का कोई दिक्कत नहीं है इस बार।
कितना आम जाता है इधर गणमान्यों सबको?
गनीमान लोग को तो एक हज़ार पेटी कभी या दो हज़ार पेटी दिल्ली ही जाता है। दो हज़ार पेटी के बाद फिर पटना इत्यादि जगह में जाते जाते तीन हज़ार से ज़्यादा ही पेटी जाता है पैकेट।
इस बार विदेश भी भेजे जाने की तैयारी है पीड़ा की ओर से।
विदेश तो भेजे जाने का पर साल से ही शुरुआत है। अब चूँकि बहुत सारा किसान को नया बाग लगवाया गया है और हम लोग काफ़ी प्रयास करके जो है पंद्रह वर्षों में जितना नया खेती किया गया है उस सब में भी फसल आना शुरू हो गया और बहुत सारे किसान अब जर्दालू के किसान बन चुके हैं।
किन किन राज्यों से, देशों से डिमांड होती है विदेशों से?
इसलिए विदेश से गल्फ कंट्री से भी आता है, यूरोपीय कंट्री से भी आदेश आता है, ऑर्डर आता है।
इस बार बड़े स्तर पे भेजा जाएगा।
हाँ, जाना चाहिए। इस बार फसल भी बम्पर है, ज़्यादा फसल है, तो जहाँ जहाँ से जो भी ऑर्डर आएगा तो उसको पूर्ति किया जाएगा।
अ, क्या खासियत है सबसे पहले देखा जाए तो इसकी खासियत क्या है? और?
जर्दा जर्दालु आम में सबसे बड़ी खासियत है कि ये सुपाच्य होता है। ज़्यादा से ज़्यादा आम आप इसको खाइएगा तो आसानी से पच जाता है। इसको रोगी, बूढ़ा, बच्चा, कोई भी आदमी ज़्यादा से ज़्यादा आम खा के इसको पचा सकते हैं। या डायबिटीज, इसमें चीनी का मात्रा भी कम है।
वहीं बता दें कि जिलाधिकारी सुब्रत सेन ने कहा है कि जर्दालु आम की बेहतर मार्केटिंग हो, इसके लिए कृषि विभाग और मुख्यमंत्री इस पर पहले निर्णय ले चुके हैं। पिछले दो साल से हम लोग प्रयासरत हैं। एपीडा के माध्यम से रजिस्टर कराया गया था। पिछले वर्ष कुछ देशों में एक्सपोर्ट भी हुआ था। इस बार पैदावार अच्छी है और एक्सपोर्ट्स यहाँ के किसानों को कांटेक्ट भी करने लगे हैं। इस बार कई देशों में आम एक्सपोर्ट किया जाएगा।
जर्दालु आम को जीआई टैग काफ़ी पहले ही प्राप्त हो चुका है और कृषि विभाग और माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा ये बहुत पहले ही निर्णय लिया जा चुका है कि जीआई टैग जो जर्दालु आम है उसकी बेहतर मार्केटिंग हो और जो कृषि रोड मैप है, जो चौथा कृषि रोड मैप बन रहा है, इसमें भी इस चीज़ को लेकर के बढ़ चढ़ करके प्रयास हो रहा है।
तो उसी करीब है पिछले दो साल से हम लोग प्रयासरत हैं कि जो एपिडा जो पूरे देश के स्तर पर कोऑर्डिनेट करती है एक्सपोर्ट्स को और ख़ास करके जो इस तरह के प्रोडक्ट्स हैं, उत्पाद हैं, कृषि और इससे रिलेटेड जो क्षेत्र है, तो उसमें हम लोगों ने जर्दालु आम को सबसे पहले तो रजिस्टर कराया था और पिछले साल जो है कुछ देशों में ये एक्सपोर्ट भी हुआ था। इस बार आम की जो पैदावार है वो काफ़ी अच्छी है, ऐसा उम्मीद किया जा रहा है, आप लोग देख भी रहे होंगे। तो इस बार काफ़ी बड़ी मात्रा में जो है जो एक्सपोर्टर्स हैं वो कांटेक्ट भी कर रहे हैं यहाँ के किसानों को और इस बार हम लोग उम्मीद कर रहे हैं कि काफ़ी बड़ी मात्रा में, काफ़ी ह्यूज क्वांटिटी जो है वो विभिन्न देशों में एक्सपोर्ट होगी। इसके लिए कृषि विभाग के सारे पदाधिकारी भी लगे हुए हैं और इसके लिए लगातार जो है वो प्रयास भी चलता रहा।
तो देखिए, जो भागलपुर का जर्दालु आम है वो अपने आप में बेहद ही खास है और खास इसलिए भी हो जाता है क्योंकि हर वर्ष कहा यह जा रहा है कि राष्ट्रपति भवन और प्रधानमंत्री तक इस आम को विशेष रूप से पहुंचाया जाता है और जो आम उन लोगों तक पहुंचते हैं उसकी निगरानी भी बहुत ही खास तौर पे की जाती है, यानी कि शुरू से ही उस पर एक अलग ध्यान दिया जाता है ताकि उसमें किसी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो और उसके बाद से राष्ट्रपति भवन और प्रधानमंत्री तक इस आम को पहुंचाया जाता है। हालांकि खुशी की बात यह है कि 2018 में ही इसे जीआई टैग भी मिल चुका है। तो इस तरीके से जो जर्दालु आम है उसकी डिमांड धीरे धीरे बढ़ती जा रही है और कहा यह जा रहा है कि इस बार पैदावार भी अच्छी हुई है, इस बार भी पत्ते से ज़्यादा टिकोले नज़र आ रहे हैं। और खुशी की बात यह है कि लगातार जो बाहर से इस आम की डिमांड है वो बढ़ती जा रही है और कहा यह जा रहा है कि इस बार भी इसकी बिक्री बहुत अच्छी होने वाली है। इस वीडियो में फिलहाल के लिए इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहिए ek news 24 के साथ। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको जर्दालु आम कैसे लगती है।